हेलो एवरीवन, मैं आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। मैं काजल धामी आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Pupil teacher में। कि किस तरीके से नॉर्मलाइजेशन होगा। अगर मैं आपके साथ शॉर्ट और सिंपल लैंग्वेज में कहूँ तो देखिए, जितने भी शिफ्ट का पेपर हुआ है उन सभी शिफ्ट का जो रॉ मार्क्स है उसको लिया जाएगा और ये देखा जाएगा कि कौन से शिफ्ट में जो आपका स्कोर है वो सबसे कम रहा है और कौन से शिफ्ट में जो स्कोर है वो सबसे ज़्यादा रहा है। तो देखिए, यहाँ पे एक आपका एवरेज स्कोर को लिया जाएगा। उस एवरेज स्कोर के अगर आपका कैंडिडेट के जो आपका शिफ्ट है उसमें आपके कम मार्क्स हैं तो उनमें ऐड कर दिए जाएंगे और किसी पर्टिकुलर शिफ्ट में उस रॉ मार्क्स से ज़्यादा मार्क्स हैं तो उसमें सब्सट्रैक्ट कर दिया जाएगा ताकि सारे शिफ्ट यहाँ पे बराबर हो सके। तो देखिए, यहाँ पे जो आपका एग्जाम्पल लिया गया है वो कुछ इस तरीके से है कि यहाँ पे एक पूरा एक एग्जाम्पल दिया गया है जिसमें ए जो है वो यहाँ पे बता रखा है कि पेपर में कितने क्वेश्चन यहाँ पे पूछे गए। जैसे मान के चलिए कि 120 यहाँ पे क्वेश्चन पूछे गए। इसके अलावा जो बी है, बी यहाँ पे बता रहे हैं कि क्वेश्चंस जो आपके क्वेश्चन पेपर में करेक्ट है। जैसे कि फॉर एग्जांपल हमारा 180 मार्क्स का जो पेपर है उसमें जरूरी नहीं कि सारे क्वेश्चन करेक्ट है। तो आपने देखा होगा आंसर की में भी आपको ड्रॉप शब्द मिला था। तो ऐसे केस में कुछ पर्टिकुलर शिफ्ट में मान के चलिए कि कुछ ऐसे इनवैलिड क्वेश्चन होते हैं, तो इनवैलिड क्वेश्चन यहाँ पे तीन मान लिया, तो यहाँ पे आपके जो करेक्ट क्वेश्चन है वो कितने बन गए, 117 बन गए। तो देखिए, ऐसे केस में एक स्टूडेंट है जिसने आपका 117 में से 103 क्वेश्चन यहाँ पे अटेम्प्ट किए हैं और इन 103 में से यहाँ पे 98 क्वेश्चन यहाँ पे इसने करेक्ट किए हैं, तीन क्वेश्चन, पांच क्वेश्चन इसने रॉन्ग किए हैं और चौदह क्वेश्चन यहाँ पे अनअटेम्प्टेड रह गए। अब देखिए, हमारा जो KVS का एग्जाम है वो आपका नेगेटिव मार्किंग नहीं रखता, तो ये अनअटेम्प्टेड तो हमारे शिफ्टों में तो थोड़ा कम ही होगा। अब इसके बाद क्या है, इसके बाद यहाँ पे हमें बता रखा है सी क्या है कि बच्चों ने कितने रिस्पॉन्स किए यहाँ पे, तो 98 जो है वो करेक्ट रिस्पॉन्स है। इसके अलावा कैंडिडेट का स्कोर अगर 98 करेक्ट है, क्योंकि यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग का सीन नहीं है, तो 98 ही इसका स्कोर होगा। तो देखिए, यहाँ पे जो आपका परसेंटेज में निकाला जाता है वो किस तरीके से निकाला जाता है कि आपका स्कोर कितना है 98, नंबर ऑफ क्वेश्चंस यहाँ पे जो आपका इनवैलिड को हटा के कितने थे 117, और यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो स्टार्टिंग में लिए गए थे वो कितने थे, वो थे आपके 120। तो इस हिसाब से एक कैंडिडेट का स्कोर कितना बन जाता है यहाँ पे आपका 100 के आसपास बन जाता है। अब देखिए, इसके बाद एक एग्जाम्पल लिया गया कि ऐसे आपके 9 स्टूडेंट है और 9 के 9 स्टूडेंट के का जो स्कोर है वहाँ पे लिखा गया है। अब ये जो 9 स्टूडेंट है उनमें से किसी एक बच्चे का जो स्कोर है मान के चलिए कि 60 है। तो यहाँ पे ये बोला क्या गया है, जैसे हमारे तो ये स्टूडेंट नहीं होंगे, हमारे लिए शिफ्ट होंगे। अब ये जो आपका 60 है, 60 के ऊपर जितने भी आ रहे हैं और 60 के नीचे जितने भी आ रहे हैं, इसमें गैप किस तरीके से देखा जाएगा जिन जिन के मार्क्स 60 हैं उसमें तो ना चीज़ें ऐड होंगी ना चीज़ें सब्सट्रैक्ट होंगी, पर 60 से नीचे वालों में उतने ही मार्क्स को ऐड कर दिया जाएगा। जैसे कि किसी स्टूडेंट के अगर 40 मार्क्स हैं तो देखिए 60 और 40 में कितने का गैप है, 20 का, तो इसमें 20 ऐड कर दिया जाएगा। और किसी स्टूडेंट के अगर यहाँ पे 80 है तो इसमें से माइनस कर दिया जाएगा ताकि सारे शिफ्टों को बराबर कराया जाए। तो देखिए अगर आप लोग परेशान थे कि आपका पर्टिकुलर शिफ्ट जो है वो टफ आया है और आपको लग रहा था कि नॉर्मलाइजेशन हो सकता तो हमें फ़ायदा मिलता, बट नॉर्मलाइजेशन नहीं है तो हमें दिक्कत हो सकती है, तो अब आप लोगों की दिक्कत जो है ये सॉल्व हो जाएगी और हर शिफ्ट में ही नंबर बढ़ेंगे। अब देखिए कुछ पर्टिकुलर शिफ्ट में अगर स्कोर बहुत अच्छा रहा है तो मे भी थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है। बाकी नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया जो है वो KVS के द्वारा ली जा रही है। आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ है। जो भी कैंडिडेट यहाँ पे 110 के ऊपर है वो अब तैयारी करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि अगर नॉर्मलाइजेशन होता है तो आपको पता है कि सीधा सीधा आपको फ़ायदा होने वाला है। और अगर आप अभी से इंटरव्यू की तैयारी नहीं करते तो आपको लास्ट में ये दिक्कत फेस करने को मिल सकती है। इस वीडियो में इतना ही और एक गुड न्यूज़ के साथ, एक पॉजिटिव एनर्जी के साथ अपनी तैयारी शुरू कर दीजिए। इस वीडियो में इतना ही। अब मैं आपसे मिलती हूँ अगली वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.